जय हिंद, Ram Ram. देखो, अगर रनिंग की तैयारी कर रहे हो तो dairy products से तुम्हारा बहुत गहरा नाता होगा। गहरा नाता का मतलब यार ये है कि dairy product तुम ज़रूर कंज्यूम करते होगे, वो चाहे दूध हो, दही हो, पनीर हो, कुछ भी हो, तुम यूज़ ज़रूर करते होगे, ठीक है। तो जब भी तुम्हें dairy product ज़्यादा कंज्यूम करते हो तो कुछ ना कुछ उसके साइड इफेक्ट भी आते हैं, क्योंकि आजकल जो भी तुम दूध पी रहे हो, दही पी रहे हो या फिर घी पनीर जो भी ले रहे हो, हर एक चीज़ में कुछ ना कुछ हार्मोनल इम्बैलेंस तुम्हें मिलेंगे ही मिलेंगे। तो आज हम कुछ एडवाइस देने जा रहे हैं, इनको बहुत अच्छे से समझ लेना। और आगे बढ़ने से पहले पर्सनल ट्रेनिंग के लिए व्हाट्सएप जरूर कर लेना, सामने जो नंबर आ रहा है उस पर, ठीक है। सबसे पहली बात हम यहाँ पे करेंगे कि रनिंग में जब भी तुम डेयरी ज़्यादा यूज़ करते हो तो बॉडी में फैट परसेंटेज बढ़ता है। फैट परसेंटेज बढ़ने का मतलब यह है कि हार्ट पे लोड आता है, मसल में थकान जल्दी हो जाती है। तो अगर तुम घर में, गांव में कहीं हो, तुम्हारे गांव में ही आसपास को हैं भैंस गाय जो भी हैं, गाय का दूध वैसे बेस्ट है मेरे हिसाब से, तो वो कंज्यूम कर रहे हो, that's fine. लेकिन अगर तुम यहाँ पे सिटी में रह रहे हो, कहीं से बाहर से दूध मंगाते हो, तो कुछ दिन के लिए इस दूध को स्किप करके देखो। अब लोगों को लगता है इसमें कैल्शियम डी मिलता है, विटामिन डी मिलता है, बिल्कुल मिलता था, मिलता है नहीं, मिलता था। तो अभी के लिए क्या करो, ये जितने भी dairy products हैं कुछ दिन के लिए स्किप करके देखो, इनकी जगह सोया या यूज़ करो, कोकोनट मिल्क यूज़ कर सकते हो, अदर मिल्क ऑप्शन जो है इनको यूज़ कर सकते हो। इससे क्या होगा, देखो जब तुम दूध वाली बनी हुई चीज़ों को स्किप करोगे तो उसके बेनिफिट यार ये होंगे। सबसे पहली चीज़ ये होगी कि तुम्हें अपना ब्रीदिंग पैटर्न अच्छा लगने लगेगा, मतलब कि तुम्हारे जो सांस लेने का तरीका है वो बेहतर हो जाएगा। तुम अच्छी तरीके से ब्रीथ कर पाओगे, तुम अच्छी तरीके से रनिंग कर पाओगे बिना किसी एक्स्ट्रा लोड के। तुम्हें ये नहीं लगेगा कि हार्ट में किसी तरीके का लोड पड़ रहा है, प्रेशर पड़ रहा है, समझ रहे हो। तो ये पहली चीज़ सॉल्व हो जाएगी। दूसरी चीज़ ये है कि तुम खुद ब खुद देखोगे कि तुम्हारे पेट से जुड़ी जितनी भी दिक्कतें थी वो ख़त्म हो रही हैं। तुम जब भी दूध कुछ दिन के लिए ही करके देखो, हम ये नहीं कह रहे हमेशा के लिए दूध दही छोड़ दो, नहीं, कुछ दिन के लिए छोड़ के देखना, तुम्हें ये लगेगा कि तुम्हारी जो पेट की दिक्कतें थी, चाहे वो ब्लोटिंग हो, कॉन्स्टिपेशन हो, गैस बनना हो, ये सारी दिक्कतें तुम्हारी सॉल्व हो रही हैं। और सॉल्व ही नहीं हो रही, ये जड़ से ख़त्म हो रही है, मतलब कि तुम्हें अब दिक्कत हो ही नहीं रही है। तो दूसरी चीज़ ये हो गई। तीसरी चीज़ ये है कि जो इतना अमाउंट में फैट बॉडी में जा रहा है वो अब नहीं जा रहा है, तो ये इसका मतलब ये बॉडी थोड़ी सी लाइट वेट होगी, स्किन पतली होगी। कहने का मतलब ये है यहाँ पे हमारी बॉडी का फैट कम होगा, जिससे कि हमें रनिंग में और स्पीड मिलेगी। तो ये सारे बेनिफिट्स देखने के लिए कम से कम सात दिन के लिए दूध दही पनीर छोड़ना पड़ेगा। तो ट्राई करके देखो, सात दिन के लिए जितने भी दूध से बने प्रोडक्ट हैं, जितनी भी चीज़ें दूध से बनती हैं, इन सबको छोड़ने की कोशिश करो और फिर तुम देखोगे क्या गजब के रिजल्ट तुम्हें मिल रहे हैं। ठीक है, Ram Ram, जय हिंद।